प्रिय साथियों, प्रिय मित्रों, आत्मिक आदर, आभार, अभिवादन, नमस्कार। मैं golendra patel, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में बीए तृतीय वर्ष का छात्र हूँ। आज दिव्यांग एवं दृष्टिबाधित विद्यार्थी साथियों के कहने पर हिंदी साहित्य की महत्वपूर्ण महिला साहित्यकार मृदुला सिन्हा की जीवन परिचय से संबंधित कुछ बातें रिकॉर्डिंग करने जा रहा हूँ। तो अभी पिछले दिनों 18 नवंबर 2020 को इनका निधन हुआ, तो इनके विषय में हम लोग जान लें इस वीडियो में। चलिए, भारत की नारी को फूल और चिंगारी कहने वाली मृदुला सिन्हा ने दुनिया को कहा अलविदा 18 नवंबर 2020 को। मृदुला सिन्हा का परिचय देखिए। 27 नवंबर 1942 को छपरा मुजफ्फरपुर बिहार में इनका जन्म होता है। भाषा इनकी हिंदी है। ये की जो विधाएं हैं जिनमें ये अपना लेख लिखती हैं, उपन्यास विधा, कहानी संग्रह, निबंध संग्रह, लघु कथा संग्रह। इनकी प्रमुख कृतियां हैं उपन्यास में ज्यों मेहंदी को रंग, नई देवयानी, घरवास, अतिशय। कहानी संग्रह में साक्षात्कार, साक्षात्कार, स्पर्श की तासीर, एक दिए की दिवाली। निबंध संग्रह में आईने के सामने, क ख ग ग क ख ग, मानवी के नाते। ठीक, लघु संग्रह में, लघु कथा संग्रह में देखने में छोटे लगे, देखने में छोटे लागे, पुराण के बच्चे, बिहार की लोक कथाएं भाग एक भाग दो, राजपथ से लोकपथ पर। ठीक, राजमाता विजया राजे सिंधिया की आत्मकथा का संपादन, अर्थात यह जीवनी है एक प्रकार की। ठीक, चलिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं यहाँ से मृदुला सिन्हा की विषय में। गोवा की राज्यपाल थीं, पदस्थ इनका जो है कार्य ग्रहण, कार्यालय ग्रहण जो है 26 अगस्त 2014 को पीएम मोदी के कार्यकाल में होता है। पूर्व अधिकारी जो थे ओम प्रकाश कोहली। जन्म इनका 27 नवंबर 1942, सतहत्तर वर्ष के आयु में इनका निधन होता है 18 नवंबर 2020 को, मतलब अभी पिछले ही दिनों। जीवन संगनी ये थी डॉक्टर रामकृपाल सिंह की। निवास इनका था काबो राजभवन, डोना पाउला, गोवा। धर्म इनका हिंदू था। जो प्रकाशित कृतियां हैं, जैसा कि हम लोगों ने ऊपर चर्चा किया है, राजपथ से लोकपथ जीवनी, नई देवयानी उपन्यास है, ज्यों मेहंदी को रंग उपन्यास है, घरवास उपन्यास है, यायावरी आँखों से लेखों का संग्रह है, देखने में छोटे लगे कहानी संग्रह है, सीता पुनि बोली उपन्यास, बिहार की लोक कथाएं एक कहानी संग्रह है, बिहार की लोक कथाएं दो कहानी संग्रह, मतलब भाग एक और भाग दो, ठीक। ढाई बीघा जमीन कहानी संग्रह है, मात्र देह नहीं है औरत स्त्री विमर्श इनकी पुस्तक है, विकास का विश्वास लेखों का संग्रह है, साक्षात्कार कहानी संग्रह है, ठीक। चलिए कुछ और भी देखते हैं आगे। पुरस्कार व सम्मान। मृदुला जी को उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान से साहित्य भूषण सम्मान व दीनदयाल उपाध्याय पुरस्कार के अतिरिक्त अन्य भी कई सम्मान पुरस्कार प्राप्त हो चुके हैं, ठीक। जीवनी संक्षिप्त में देख लेते हैं। मृदुला सिन्हा का जन्म श्रीमती अनुपा देवी व बाबू छबीले सिंह के यहाँ 27 नवंबर 1942 को हिंदू पंचांग के अनुसार राम विवाह के शुभ दिन बिहार राज्य में मुजफ्फर जिला के छपरा गांव में हुआ था। मनोविज्ञान में एमए करने के बाद इन्होंने बीएड किया और मुजफ्फर के एक कॉलेज में प्रवक्ता हो गईं। कुछ समय तक मोतिहारी के एक विद्यालय में प्रिंसिपल भी रही, किंतु अचानक उनका मन वहां भी न लगा और नौकरी को सदा के लिए अलविदा कह के उन्होंने हिंदी साहित्य की सेवा के लिए स्वयं को समर्पित कर दिया। उनके पति डॉक्टर रामकृपाल सिन्हा, जो विवाह के वक्त किसी कॉलेज में अंग्रेजी के प्रवक्ता हुआ करते थे, जब बिहार सरकार में मंत्री हो गए तो मृदुला जी ने भी साहित्य के साथ साथ राजनीति की शुरू सेवा शुरू कर दी। वे गोवा गोवा वे गोवा वे गोवा के राज्यपाल पद पर थीं, पर वे एक सुविख्यात हिंदी की लेखिका के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी की केंद्रीय कार्य समिति की सदस्य भी थीं। इससे पूर्व वे पांचवा स्तंभ के नाम से एक सामाजिक पत्रिका निकालती थी। श्रीमती सिन्हा अटल बिहारी वाजपेयी के प्रधानमंत्रित्व काल में केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड की अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। उनकी पुस्तक एक थी रानी ऐसी थी ऐसी भी की पृष्ठभूमि पर आधारित राजमाता विजया राजे सिंधिया को लेकर एक फिल्म भी बनी थी, ठीक। आपका साहित्यकार बनने बनने का मार्ग क्रमशः कहाँ से शुरू हुआ? तो मैं।
हॉस्टल में रहती थी, वहाँ कुछ पैरोडी बनाती थी, कविताएँ लिखती थी। नियमित रूप से लिखना मैंने एम ए के करने के बाद शुरू किया। मेरे ससुर जी का भी एक ही सपना था कि मेरी बहू जो को बड़ा अफसर बनना है, साहित्यकार बनना है। उनकी साहित्य में गहरी रुचि थी। वे खुद भी कविताएँ लिखते थे। वे जब लगभग मरणासन्न की अवस्था में थे तो साप्ताहिक हिंदुस्तान नामक पत्रिका में मेरी कहानी प्रकाशित हुई थी। मेरी फोटो के साथ प्रकाशित हुई उस कहानी को जब मेरे देवर ने ससुर जी को दिखाया तो उन्होंने कहा, यह तो ठीक है, उसे अभी बहुत ऊंचा जाना है। मैं भी वहीं खड़ी थी, मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैंने मन में सोचा, अभी तो मैंने लिखना शुरू किया है और मुझे उनका आशीर्वाद भी मिल गया। राजनीति के लिए भी वे हमेशा अपने बेटे से कहते थे कि इन्हें चुनाव लड़वाइए। मेरे ससुर जी सामाजिक कार्यकर्ता थे। महात्मा गांधी के साथ उन्होंने कई आंदोलनों में भाग लिया था। महिलाओं को सम्मान अधिकार देना इत्यादि जैसी बातें वहीं से हमारे परिवार में आईं। आपकी जीवन यात्रा बहुत सकारात्मक रही है। इस सोच के लिए अपना गुरु किसे मानती हैं? मैं हर किसी से सीखने की कोशिश की, मैंने मतलब हर किसी, मैंने हर किसी से सीखने की कोशिश की है, परंतु मैं गुरु अपने पति को ही मानती हूँ। साहित्य भी उच्च कोटि का हो तथा राजनीति में भी स्वच्छ प्रतिमा के साथ कैसे काम किया जाए, ये उन्होंने ही मुझे सिखाया है। वे स्वयं भी संतुष्ट व्यक्ति हैं, उनके जीवन से ही मैंने सीखा है। आपने अभी तक ऐसे कौन से कार्य किए हैं जो महिलाओं के विकास में लाभदायक हो? मैंने अपने साहित्य के माध्यम से महिलाओं में विश्वास जगाने का प्रयत्न किया। एक सामान्य सी घरेलू महिलाएं भी कितनी सशक्त होती हैं, यह सामने लाने का प्रयत्न किया। सन उन्नीस सौ अस्सी के आसपास एक नारा काफ़ी गुजरा गुजा था, हम भारती की हम भारती की हम भारत की नारी हैं, फूल नहीं चिंगारी हैं। मैंने मतलब हम भारती की नारी हैं, फूल नहीं चिंगारी हैं। मैंने जब यह सुना तो मैंने सोचा कि भारतीय नारी की प्रतिमा ऐसी नहीं होनी चाहिए। मैंने उसमें थोड़ा सा परिवर्तन किया और कहा, हम भारत की नारी हैं, फूल और चिंगारी हैं। सृष्टि ने नारी को विशेष रूप दिया है। किसी भी सभ्य महिला को, आदर्श महिला को देखकर लोगों को प्रसन्नता होती है। महिला सभी को वात्सल्य देती है, सभी का पालन पोषण करती है, सभी की सेवा करती है, सभी को आनंदित रखती है। यह उसका फूल की तरह ही स्वभाव है। यह मूल स्वभाव हमें नहीं छोड़ना है, परंतु यदि कोई इस फूल को कुचलने की कोशिश करता है तो हम चिंगारी बन जाते जाते हैं, ठीक, या बन जाती हैं।
दूसरी बात मैंने कही कि पुरुष और महिला की बराबरी की बात नहीं की जानी चाहिए। लड़का लड़की एक समान होते हैं, बल्कि बेटियां विशेष होती हैं, उसे तो प्रकृति ने विशेष बनाया है। परंतु इसका यह अर्थ नहीं कि पुरुष कुछ नहीं है, पुरुष तो उसका सबसे बड़ा सहयोगी है। उसी के कारण महिला के गुणों का प्रस्फुटन होता है। प्रकृति ने दोनों को एक ही समान बनाया है। महिला पुरुष का सम्मान न है। हमारे समाज में महिलाओं को डोली में ले जाया जाता है, उसका सम्मान रक्षण किया जाता है। पच्चीस वर्ष पहले मैंने नारा दिया था, बेटी का सम्मान करेंगे हम, बेटी का सम्मान करेंगे हम, जन्मे तो अभिमान करेंगे हम। इस तरह कभी नारों के द्वारा, कभी साहित्य के द्वारा, कभी प्रस्ताव पारित करके मैंने महिलाओं के लिए कार्य किया। इस प्रकार हम हम लोगों ने आज महान साहित्य महिला साहित्यकार मृदुला सिन्हा को याद करते हुए उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि दे रहे हैं। ठीक, तो प्यारे साथियों, आप सभी से मैं अति विनम्र निवेदन करता हूं कि यह रिकॉर्डिंग मैं दिव्यांग एवं दृष्टिबाधित विद्यार्थी साथियों के लिए किया हूं, तो कृपया आप उन्हें अवश्य शेयर कीजिए। बहुत बहुत आत्मिक धन्यवाद।